Hello friends, welcome to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ बिल्कुल मारवाड़ी स्टाइल में बहुत ही आसान तरीके से ker ka achar. तो फिर आइए चलिए शुरू करते हैं ker ka achar बनाना। तो ker ka achar बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो किलो केर लिए हैं। इनको सबसे पहले मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया था। साफ़ करने के बाद एक दिन सादा पानी में रखा है और उसके बाद में सात से आठ दिन के लिए इसे नमक के पानी में डाल के रखे हैं। आप इसे मैंने मटकी मटकी में गलाया था और इसे दिन में दो बार मैंने अच्छे से मिलाया है ताकि नमक केरों में अच्छे से मिलता रहे और केर हमारे जल्दी से गल के तैयार हो जाए। गलने के बाद में मैंने उनको अच्छे से धो लिया था वापस तीन से चार बार और उसके जो पीछे डंठल होते हैं उनको इस तरह से हम तोड़ लेंगे। तो ये हमारे केर बिल्कुल रेडी है।
अब हम इन्हें दो से तीन घंटे के लिए पंखे के नीचे सुखा देंगे। तो यहाँ पे मैंने एक कपड़ा बिछा दिया है और उस पर हम इस तरह से केरों को फैला देंगे ताकि इसमें जो भी मॉइस्चर है वो थोड़ा सा सूख जाए। और इस तरह से इसे हम दो से तीन घंटे के लिए रख देंगे और इसे बीच-बीच में हम इस तरह से हाथ फेरते रहेंगे जिससे कि केर सब तरह से अच्छे से सूख जाए। बिल्कुल इन्हें सुखाना नहीं है, सिर्फ दो से तीन घंटे के लिए हमें इसे पंखे के नीचे रखना है। तो दो से तीन घंटे हो गए हैं। ये देखिए केर हमारे हल्के से इस तरह से सिकुड़ से गए हैं। इसी तरह के केर हमें चाहिए, इससे ज़्यादा हमें इनको नहीं सुखाना है। तो ये अचार बनने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। तो यहाँ पे मैंने गैस पे एक कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई में मैंने डाल दी यहाँ पे दो बड़े चम्मच जितनी सौंफ, ये वाले दो बड़े चम्मच सौंफ लिए हैं मैंने। तो अब हम इसे धीमी आंच पर भून लेंगे। इसे हमें ज़्यादा नहीं भूनना जब तक कि इसमें से थोड़ी सी हल्की सी खुशबू नहीं आने लग जाए या थोड़ा सा हल्का सा सौंफ का कलर चेंज नहीं हो जाए, तब तक ही हमें इसे भूनना है। देखिए सौंफ का कलर चेंज हो गया तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे जिससे कि ये ज़्यादा सिके नहीं और इसे हम ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद ही हम नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। तो यहाँ पे सौंफ ठंडी हो गई है तो इसमें से हम आधी सौंफ को दरदरा कूट पीस लेंगे या आप कूट भी सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसे पीस रही हूँ और आधी सौंफ को हम ऐसे ही साबुत ही रहने देंगे। तो यहाँ पे मैंने इसको पीस के दरदरा पाउडर बना के तैयार कर लिया है। तो अब हम इसे केर में मिला देंगे। इसके साथ ही हमने जो साबुत सौंफ रख रखी थी वो भी इसमें मिला देंगे। इसके बाद में हम इसमें ऐड करेंगे मिर्ची, लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पे तीन बड़े चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ मैं, क्योंकि अचार बनाते समय उसमें थोड़ा तीखा ज़्यादा रहता है तो ही अचार अच्छा लगता है। इसके बाद में ये जो एक चम्मच होती है छोटी वाली चम्मच, वह हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ मैं। इससे ज़्यादा हम इसमें हल्दी ऐड नहीं करें। और एक चम्मच जितना ही मैंने इसमें नमक ऐड किया, क्योंकि केरों में पहले से ही हमारे केर में नमक है, इसलिए आप इसमें पहले कम नमक ऐड करें। अगर फिर अचार बनने के बाद आपको कम लगे नमक तो फिर आप इसमें और नमक ऐड करें। तो यहाँ पे मैंने तेल गरम करके रख रखा था। तेल अभी गुनगुना है, इसमें मैंने सौंफ के दाने डाल के चेक करे थे जब ये गर्म हो रहा था। तो अब हम थोड़ा-थोड़ा करके तेल अचार में डालेंगे और इसको मिक्स करते रहेंगे जिससे कि सारे मसाले अच्छे से केरों के लिपट जाएँ। सारा तेल हम एक साथ ये नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके ही तेल इसमें ऐड करेंगे और इस तरह से उसको मिलाते जाएंगे।
तो बस इसमें हमें केर के अचार में और ज़्यादा कुछ भी नहीं ऐड करना है, बस इसमें बिल्कुल इतने ही मसाले ऐड होते हैं और ये ker ka achar बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप इस तरह से केर के अचार को एक बार बना के ज़रूर ट्राई करें और मुझे अपना फीडबैक ज़रूर देखिए आपका अचार कैसा लगा। मसालों को मिक्स करने के बाद इसे आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में डाल के रख दें। तो उसके बाद में सात से आठ दिन में हमारा ker ka achar बनके बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो ker ka achar बनाते समय आप कुछ बातों का ध्यान ज़रूर रखें। अगर केर सात से आठ दिन में नहीं गलते हैं तो आप उन्हें दो से तीन दिन के लिए नमक के पानी में और रखा रहने दें और उसे दिन में दो बार आप ज़रूर हिलाते रहें। तो यहाँ पे दो किलो केर के गलाने के लिए मैंने ढाई सौ ग्राम नमक को यूज़ में लिया था। अगर आपको मेरी recipe आज की अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें।